जय सियाराम मित्रों, आप सभी मित्रों का Adarsh Dharam प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। आज का प्रश्न लिया गया है श्रीमान अवध बिहारी शुक्ला जी का शुक्लागंज उन्नाव उत्तर प्रदेश से, और इनका प्रश्न एक पहेली है, किंतु ये पहेली एक अद्भुत गूढ़ार्थ वाली पहेली है। और इनका प्रश्न है कि वो क्या है जो सुबह चार पैरों से, दोपहर को दो पैरों से, शाम को तीन पैरों से और रात में बिना पैरों के चलता है। मित्र, आपके प्रश्न का उत्तर करें उसके पूर्व एक छोटा सा अनुरोध आप सभी मित्रों से, जिन्होंने अभी तक Adarsh Dharam चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो तुरंत कर लें, ताकि आपको नए वीडियोज़ की सूचना अविलंब मिल सके। तो सबसे पहले आपकी पहेली का शब्दार्थ, ऐसा कौन है जिसके सुबह चार पैर होते हैं, दोपहर को दो पैर हो जाएंगे और शाम को फिर तीन पैर हो जाएंगे और रात में पैर रहेंगे ही नहीं। तो देखने में आपकी पहेली ऐसी लगती है कि जैसे किसी जादू टोना वाली बातचीत हो, पहेली हो, किंतु जब इसके गूढ़ार्थ में जाते हैं तो आपने बड़ी प्यारी और शैक्षिक पहेली भेजी है। आपकी पहेली में एक मनुष्य के संपूर्ण जीवन का चरित्र चित्रण किया गया है। सबसे पहले जब मनुष्य पैदा होता है, साल भर के आसपास होता है, तो उसके माता-पिता उस बच्चे के दोनों हाथ पकड़कर खुद पीछे को हल्के हल्के चलकर बच्चे को चलना सिखाते हैं। अर्थात आपकी पहेली की पहली लाइन, दो पैर बच्चे के और दो पैर उसको चलना सिखाने वाले माता-पिता, भाई-बहन, दादा-दादी, चाचा या कोई अन्य रिश्तेदार के वो दो पैर मिला के चार पैर से चलना बताया गया है। आपकी पहेली की दूसरी लाइन कि दोपहर को दो पैर से चलना मनुष्य जिस दिन से चलने लगा और जवानी तक जब तक वो स्वस्थ है, इस समय काल को दिन या दोपहर की संज्ञा दी गई है। जब मनुष्य खेलता है, शिक्षा लेता है, फिर रोजगार करके अपना विवाह करवाता है, फिर अपने बच्चे होते हैं और इसके जीवन की भाग दौड़ चलती रहती है। मनुष्य दौड़ता ही रहता है अपना और अपनों के भोजन, कपड़ा और मकान के लिए, बच्चों को पालने पोसने में, और उसे पता ही नहीं चलता कि वह कब जवान से वृद्ध हो गया।
आपकी पहेली की तीसरी लाइन शाम को तीन पैर से तात्पर्य है कि आप वृद्ध हो गए और कमजोरी की वजह से आप बिना सहारे के चल नहीं सकते, इसलिए आप सहारे के लिए एक लाठी या आजकल फैशन में भैया तरह तरह की एल्युमिनियम स्टील की छड़ी आ गई हैं, उनका सहारा लेकर चलते हैं। और बुढ़ापे के कष्ट, घुटने का दर्द, कमर हड्डी दर्द, खांसी, नजला, सर्दी, गर्मी, बरसात सभी कष्टकारक होते हैं। यहाँ तक कि आप खुद शौच आदि के लिए जाने में भी असमर्थ हो जाते हैं। आपके अपने बच्चे आपके शीघ्र जाने की प्रार्थना करने लगते हैं कि भगवान इनको जल्दी उठा लो, इनको मुक्ति दो। और आजकल का फैशन तो ये भी है कि पैसे वाले लोग आपको किसी हॉस्पिटल में एडमिट करा के किसी नौकर या अस्पताल के कर्मचारियों के रहमो करम पर छोड़ देते हैं। कुछ लोग जो पैसे वाले नहीं हैं किंतु दिखावे के लिए उनको मिडिल क्लास हैं और अपने आप को अपर मिडिल क्लास या हाई प्रोफाइल वाले दिखाते हैं, तो उनके लिए क्या होता है कि आप भार हो जाते हैं, तो किसी वृद्धाश्रम में आपको छोड़ देंगे, उसके बाद आपका पता भी नहीं लेंगे कहाँ हैं, क्या हुआ। तो अंतिम लाइन रात में बिना पैर के से तात्पर्य मनुष्य की मृत्यु के बाद शव यात्रा से है, जिसमें मनुष्य दूसरों के कंधों पर जाता है तो वहाँ पे पैरों का कोई मतलब नहीं रह जाता है, पैरों से नहीं चलता है। अब यहाँ कवि का भाव ये है कि हमें चौरासी लाख योनियों में भटकने के बाद ईश्वर ने मनुष्य जन्म दिया और कहा कि जाओ अपने सत्कर्मों से अपने जीवन को सफल बना लो। ईश्वर की भक्ति करके परमात्म तत्व का ज्ञान प्राप्त करके मोक्ष को प्राप्त करना, सांसारिक माया मोह में नहीं पड़ना। किंतु हम आए और आते के साथ जिस दिन हमारा अन्न प्राशन हुआ उसी दिन से हम माया मोह में पड़ जाते हैं, क्योंकि जिस दिन बच्चे का अन्न प्राशन होता है उस दिन के बाद उसे पूर्व जन्म की कोई याद नहीं रहती। क्या उसने पूर्व जन्म में पाप किए थे, क्या ऊपर वाले ने उनको शिक्षा दी थी कि वो सब कुछ भूल जाता है और यहाँ के माया मोह में पड़ जाता है। और हमें शिक्षा देने वाले हमारे माता पिता परिवार के लोग क्या शिक्षा देते हैं कि मातु पिता बालकन बोलावहीं, उदर भरे सोई जतन सिखावहीं। हम लोग क्या सिखाते हैं कि किसी तरह से पेट भर जाए, आपकी जिंदगी चल जाए, बस वही हम आपको यत्न बताते हैं। इस संसार में हमें यही बताया जाता है कि बेटा डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, वकील बनो, व्यापारी बनो और नेता बनो। क्या हम में से एक भी है जो कहे बेटा सदाचार करो, सेवा करो, बड़ों की आज्ञा मानो, ईश्वर की भक्ति करो? कोई नहीं सिखाता। बल्कि अगर बालक कोई सद्गुणी आत्मा वाला है, पूजा पाठ करता भी है, तो हम उसको बोलते हैं कि अभी तो स्कूल में जो पढ़ाया गया है वो पढ़ो, भगवान की पूजा भक्ति तो बुढ़ापे का काम है। परिणामतः होता क्या है कि बचपन खेल में बीता, जवानी नींद भर सोया, बुढ़ापा देख कर रोया, यही जीवन है। और इसके बीच प्रभु भजन करने का समय कभी नहीं मिला और काल आकर के ले गया। फिर से कीड़े मकोड़े जलचर थलचर नभचर योनियों में भटकने लगे और कल्प कल्पांतर तक नरक के कष्ट उठाते हैं। इसलिए हमें समय गंवाए बिना स्वयं और अपने परिवार वालों को सत्कर्म करते हुए प्रभु आराधना के लिए प्रेरित करना चाहिए। हम ये कभी नहीं कहते कि आप उदर पूर्ति के कर्म छोड़ दें, लेकिन उनके बीच में प्रभु को भी समय दें। मेरा तात्पर्य यह भी नहीं है कि आप बच्चों को संत या सन्यासी ही बना दें, उससे भी काम नहीं चलेगा, बल्कि हमें सदैव भगवान श्री राम और उनके परिवार से शिक्षा लेते हुए उनका अनुकरण करना चाहिए। पूरा परिवार एक दूसरे के लिए मर मिटने को तैयार रहे, ऐसा परिवार हो। किसी अन्यायी द्वारा किसी निर्दोष को सताया जा रहा हो तो भले ही पेड़ की ओट से ही क्यों न मारना पड़े, उस अन्यायी का वध करना चाहिए। किसी आतताई को आपके परिवार या समाज को मार रहा है तो उसका समूल नाश कर सको, जैसे रावण का किया गया था। संतान को शास्त्र के साथ शस्त्रवान भी बनाना, किंतु शस्त्र सिर्फ धर्म की रक्षा के लिए उठाना सिखाया जाए। अगर ये शिक्षा नहीं दी गई तो प्रतिरोध नहीं सिखाया गया तो राक्षस धर्म पर हावी हो जाएंगे। लेकिन हमें सदाचार, त्याग, दान, सेवा, परोपकार, योग, व्रत, तपस्या, भक्ति, भजन कभी नहीं छोड़ना चाहिए और यही सच्चा धर्म है। आशा करते हैं कि आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा। अस्तु, जय सिया राम।